तो शुरू करते हैं एक्सरसाइज 6.2 से question number one. In figure 6.28, ये बुक में आपको फिगर दी हुई है 6.28, find the values of x and y. X और वाई की आपको वैल्यू निकालनी है एंड then show that, और फिर शो कीजिए कि A B parallel to C D, और A B parallel to C D है, ये भी आपको शो करना है। अब दोस्तों इस एक्सरसाइज को करने से पहले आप इसका जो इंट्रोडक्शन वीडियो है वो आप ज़रूर देख लें। उसमें मैंने जितना भी इस चैप्टर के अंदर एंगल से रिलेटेड जो भी चीज़ें उसमें यूज़ होनी है वो सारी बहुत डिटेल में बताई हुई हैं। वैसे मैं क्वेश्चन वाइज ये इनमें क्वेश्चंस के साथ भी बताता हुआ चलूँगा, लेकिन अगर वो वीडियो देखेंगे तो उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो चलिए इसमें निकालते हैं एक्स वाई की वैल्यू। देखिए आप यहाँ पे इसमें देखिए ए बी लाइन को, ए बी एक स्ट्रेट लाइन है और इसको ये ट्रांसवर्सल काट रही है, तो ये भी लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है। और यहाँ पे ये 50 और एक्स ये दो एंगल हैं और ये दोनों के दोनों आपके एक लाइन को बना रहे हैं। तो जब दो इस तरह के एंगल्स होते हैं तो इन्हें हम लीनियर पेयर बोलते हैं, यानी ये दोनों मिलके एक सीधी लाइन बना रहे हैं और इनका जो सम होता है वो 180 होता है। यहां से हमको अपना x मिल जाएगा। तो पहले हम लेंगे x plus fifty is equal to one eighty degree होगा। रीजन में लिखेंगे लीनियर पेयर। तो x कितना हो जाएगा, x हो जाएगा आपका 180 माइनस फिफ्टी डिग्री। तो x की वैल्यू आ गई आपकी 130 डिग्री। तो x तो आपका आ गया। अब y पे ध्यान दें, देखिए जब आपका इस तरह का कोई क्रॉस बनता है, इसमें आपको दिख रहा होगा ये लाइन इस तरह जा रही है, ये इस तरह जा रही है। तो जब भी आपका कहीं पे इस तरह का कोई क्रॉस बनता है तो आमने सामने जो एंगल बनते हैं वो आपके इक्वल होते हैं, यानी ये इसके बराबर और ये वाला इसके बराबर। इन्हें हम वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बोलते हैं। तो इस हिसाब से ये जो y है ना, ये आपका 130 डिग्री के बराबर हो जाएगा। तो ये तो डायरेक्ट ही मिल गया यहाँ से। तो y की वैल्यू होगी आपकी 130 डिग्री। रीजन लिखेंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल। अब x और y की तो वैल्यू आपको मिल गई। आपको ये भी शो करना है कि आपका AB और CD ये पैरेलल लाइंस हैं। अब देखिए पैरेलल लाइन की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी होती है उसके करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होते हैं, उसके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं। और यहाँ पे ये जो x और y है ना, ये इन दो लाइनों में आपके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। और जब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर होते हैं तो आपकी लाइंस पैरेलल होती हैं। तो हम इसे इस तरह से लिखेंगे, since x and y are alternate interior angles, And they are equal, और वो इक्वल भी हैं। Thus A B parallel to C D. Equal तो इसलिए क्योंकि एक्स और वाई दोनों की वैल्यू 130 तो ये 130 है, ये 130 है, दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं। ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles जब बराबर होते हैं तो वो दो लाइनें आपकी पैरेलल होती हैं जहां पे बनते हैं। अब ऑल्टरनेट इंटीरियर क्या होते हैं एक बार मैं वैसे भी बता देता हूं आपको। ये दो लाइनें हैं, एक ट्रांसवर्सल ऐसे काटा तो अंदर का ये वाला और दूसरी तरफ का ये वाला, ये आपका कुछ जेड जैसा बन जाता है ऐसे। तो ये एंगल और ये एंगल, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर होते हैं। तो इसका तो ये हो गया 1 का 2 हो गया, और यहाँ इस थ्री का, अ, थ्री का ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल पेयर ये 4 हो गया। तो ये होते हैं आपके ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles. चलिए ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर करते हैं 2। क्वेश्चन 2 की ये फिगर है, बुक में दी हुई है आपको। क्वेश्चन पढ़ते हैं। इन फिगर 6.29, इस फिगर के अंदर if A B parallel to C D, अगर ए बी सी डी के पैरेलल है, ये ए बी है, ये सी डी है, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं। C D parallel to E F, और जो सी डी है वो ई एफ के पैरेलल है। And Y ratio Z is equal to three ratio seven, और ये जो एक्स वाई जेड तीन एंगल दे रखे हैं इनमें वाई रेशियो जेड जो है ये थ्री इस टू सेवन है। Then find x, तो फिर आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो गिवन तो ये तीन चीजें हैं और टू फाइंड में है आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। देखिए पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टीज का इसके अंदर यूज करेंगे हम। सबसे पहले क्या करेंगे, हमें जो वैल्यू दे रखी है ना, जो रेशियो दे रखी है वो वाई और जेड की दे रखी है। तो मैं जेड के पास वाला जो एंगल है ना, इसे मैं कुछ मान लेता हूं, मैंने 1 मान लिया इसको, और 1 और जेड ये दोनों मिलके ये आपके 180 डिग्री के हो जाएंगे, क्योंकि लीनियर पेयर है। इसकी सवाल की शुरुआत इस तरह से होगी आपकी। तो इसको मैंने 1 मान लिया फिगर में, आप लिखना फिगर में, तो हम ऐसे लिखेंगे angle 1 plus Z is equal to 180 degree, और इसका रीजन लिखेंगे लीनियर पेयर। अच्छा, अब ये जो 1 है ये y के बराबर है, क्यों? क्योंकि सी डी जो है ई एफ के पैरेलल है, और जब इस तरह के एंगल होते हैं एक ही प्लेस पे और एक ही साइड में, यानी कि राइट साइड में है ना, सॉरी दोनों लेफ्ट साइड में है ना, और दोनों अपनी अपनी लाइंस के ऊपर है, इस लाइन के ऊपर y है, इस लाइन के ऊपर 1 है। इस तरह के जो Angles होते हैं उन्हें करस्पॉन्डिंग Angles बोलते हैं। और जब लाइंस पैरेलल होती है ना तो करस्पॉन्डिंग Angles आपके बराबर होते हैं, तो y आपका 1 के बराबर होगा। इसे मैं ये लिख सकता हूं कि angle 1 is equal to y।
रीजन में लिखेंगे कॉरेस्पॉन्डिंग Angles. अच्छा, अब अपनी इक्वेशन और वन और टू, इनका अगर नाम रख दें वन टू, तो इन पे ध्यान दें कि z plus one ये वन एट्टी है और वन y के बराबर है। अब तीसरी एक चीज़ और निकालते हैं इसमें से, x और y या y और z को लेते हैं, यानी ये जो वन है ना, वन मेरा y के बराबर है, मैंने मान लिया यहाँ पे y है इस तरह से, तो मैं ये लिख सकता हूँ कि y plus z मेरा वन एट्टी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वन जो है y के बराबर ही तो है, तो मैंने यहाँ पे y मान लिया इसको, तो y plus z क्या हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा। और ये एक चीज़ आ गई मेरी, मुझे पता चल गया कि y और z दोनों मिलके वन हंड्रेड एट्टी डिग्री के हैं। अब y और z में जो रेशियो है ना उसका यूज़ करेंगे। देखिए गिवन में दिया है आपको y ratio z is equal to three ratio seven, तो y के हिस्से में कितना एंगल आएगा पहले वो निकालेंगे। तो उसके लिए करते हैं सम ऑफ रेशियोज। पहले जो रेशियो है यानी ये जो टुकड़े हैं, ये टोटल टुकड़े कितने हैं, अगर टुकड़े मान लें आप तो, तो सम ऑफ रेशियोज हो गया आपका three plus seven is equal to ten. और यहाँ से जब y की वैल्यू निकालेंगे तो y आएगा आपका, क्योंकि टोटल हिस्से तो दस हैं और दस में से तीन हिस्से आपके y के हैं तो तीन, और एंगल कितना है वन एट्टी, यानी वन एट्टी को आपको तीन हिस्सों में बांटना है, टोटल हिस्से उसके टेन है, टेन हिस्से हैं उसके, और उसका जो थ्री टाइम्स है वो आपको निकालना है। जब भी रेशियो दी होती है ना आपको, तो हमेशा इसी तरह से वैल्यू निकालते हैं। सबसे पहले तो वे जो आपकी जो रेशियोज होती है उनका सम निकालते हैं, और फिर यहाँ से रेशियो देखते हैं कि किसके अंदर कितना हिस्सा है। देखिए y के हिस्से में तीन हिस्से आ रहे हैं आपके, और z में आ रहे हैं आपके सेवन, और टोटल हिस्से हैं आपके टेन। तो टेन में से तीन जो है वो y के हिस्से हैं, और चीज़ कितनी है टोटल वन हंड्रेड एट्टी, वन हंड्रेड एट्टी degree को बांटना है, तो y के हिस्से में आएगा आपका एटीन थ्री ज़ार फिफ्टी फोर डिग्री। तो y की तो वैल्यू होगी आपकी फिफ्टी फोर डिग्री। अच्छा, अब y फिफ्टी फोर आ गया, यहाँ से z निकालने की आपको ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है वो मैं अभी बताता हूँ आपको, क्योंकि यहाँ y की वैल्यू आपको 54 पता चल गई, ये चीज़ ये 54 पता चल गई। अब अपने x और y में हम दूसरा रूल लगाएंगे एक पैरेलल लाइंस का। वो क्या है, ये को इंटीरियर एंगल्स हैं, यानी ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ के अंदर वाले एंगल्स। इन्हें हम इस तरह भी बोलते हैं angles on the same, interior angles on the same side of transversal. किसी ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ के अंदर के एंगल्स। और जब ये लाइंस पैरेलल होती है ना, तो इनका जो सम होता है वो आपका 180 डिग्री होता है। तो इसको यूज करेंगे अब। तो now x plus y is equal to 180 degree, और इसका रीजन लिखेंगे हम कि sum of co interior angles is 180 degree जब लाइंस पैरेलल होती हैं। अब यहाँ पे x तो पता नहीं है मेरे को, लेकिन y की वैल्यू मुझे 54 पता चल गई, 54, और ये दोनों मिलके 180 के हैं, तो यहाँ से x पता चल जाएगा। तो x is equal to 180 degree minus 54, minus करते ही आपका आंसर है। तो x की वैल्यू आ जाएगी आपकी, इसमें से माइनस करना आप ये 126 डिग्री आएगा। तो ये आपकी x की वैल्यू आ गई। तो इस तरह का ये क्वेश्चन था। Question number 3, in figure if A B parallel to C D, ये फिगर दी हुई है आपको बुक में, इसमें ए बी सी डी के पैरेलल है, E F perpendicular to C D, और जो ई एफ है ये सी डी के ऊपर परपेंडिकुलर है, and G E D is equal to 124, और जी ई डी यानी इतना एंगल जी ई डी ये सारा 126 के बराबर है। ये चीज़ें इसमें गिवन है। फाइंड आपको पता करना है angle A G E, A G E, इसका मैं नंबर 1 नाम रख लेता हूँ, एक ये नंबर 1 एंगल आपको फाइंड करना है। जी ई एफ आपको फाइंड करना है, जी ई एफ इसका नंबर 2 रख लेते हैं, और F G E, F G E इसका नंबर 3 रख लेते हैं। ये जो 1 2 3 है ये एंगल्स आपको फाइंड करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। देखिए सबसे पहले हम अपना यहाँ ध्यान लगाएंगे, ये जो 126 आपको गिवन एंगल जी ई डी, ये जी ई डी एंगल आपका बराबर होगा ए जी ई के। क्यों? क्योंकि ए बी और सी डी तो पैरेलल लाइंस है, और इन पैरेलल लाइंस को ये ट्रांसवर्सल आपकी काट रही है, जैसे इस तरह की पैरेलल लाइंस होती है ना, और ये काट रही है, तो यहाँ का एंगल और यहाँ का ये एंगल, इन्हें ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स भी बोलते हैं, तो ये आपके बराबर होंगे। तो ए जी ई हो जाएगा जी ई डी के बराबर। तो angle A G E, G E D की वैल्यू आपको गिवन दी हुई है, ये आपका 126 डिग्री है। तो फर्स्ट तो आपका हो गया, फर्स्ट एंगल आपका पता चल गया कि ए जी ई 126 होगा। सेकंड में आपको पता करना है जी ई एफ, जी ई और ये एफ। अब देखिए जी ई एफ आपका ये इतना एंगल है, ये छोटा वाला, और टोटल एंगल जो है ये आपका 126 है। जी ई डी ये पूरा का पूरा 126 है और इतना एंगल एफ ई डी ये 90 डिग्री है। तो अगर पूरे 126 में से ये 90 माइनस कर देते हैं तो आपका एंगल 2 पता चल जाएगा, यानी कि जी ई एफ पता चल जाएगा। तो ये इस तरह से होगा। Now G E D, angle G E D is equal to 126, इसे ऐसे लिखेंगे आप कि ये गिवन है। अब जी ई डी के आप दो टुकड़े कर लीजिए, जी ई एफ हो गया एक तो angle G E F plus angle F E D, इन दो एंगलों से मिलके आपका जी ई डी बनता है और ये पूरा दी-, दिया है आपको 126 डिग्री। अब जी ई एफ की वैल्यू तो आपको निकालनी है, तो इसे तो ऐसे रख लीजिए, और एफ ई डी ये परपेंडिकुलर है तो ये 90 की वैल्यू है इसकी, इज इक्वल टू 126। अब यहाँ से आपका जी ई एफ निकल के आ जाएगा, G E F is equal to ये 126, ये 90 माइनस हो जाएगा इधर आके, तो एंगल जी ई एफ की वैल्यू आई आपकी 90 माइनस हो गया तो 36 डिग्री आ गया। तो इस तरह से आपका नंबर 2 एंगल यानी जी ई एफ 36 डिग्री हो गया। अच्छा, अब थर्ड नंबर पे आपको निकालना है इसमें F G E, F G E निकालना है। तो देखिए नंबर 1 और नंबर 3 ये दोनों एक स्ट्रेट लाइन पे आ रहे हैं, दोनों के दोनों लीनियर पेयर बन रहे हैं, तो 1 प्लस 3 आपका 180 डिग्री हो जाएगा। तो थर्ड पोर्शन यहाँ से करते हैं, इसमें लेंगे आप अपना एंगल, नाम लिख लेता हूं मैं A G E, angle A G E plus angle F G E, दोनों के दोनों मिलके होंगे 180 डिग्री, क्योंकि स्ट्रेट लाइन है, ये दोनों एंगल मिलके आपका लीनियर पेयर बना रहे हैं और लीनियर पेयर के जो Angles होते हैं उनका सम 180 होता है। अब जो ए जी ई है, ए जी ई आप अपना फर्स्ट में निकाल चुके हैं, देखिए ये रहा ए जी ई आपका 126 है, तो ए जी की ई की जगह पे 126 लिख लें और एफ जी ई तो आपको निकालना ही है, ये ऐसे रख लें।
is equal to 180 degree. तो यहाँ से एंगल एफ जी ई की वैल्यू आ जाएगी, ये 180 में से इधर जाके 126 से माइनस हो जाएगा, और जब इसे माइनस करेंगे तो आपका 54 डिग्री आ जाएगा। तो इस तरह से इस फिगर में आपने ये तीनों एंगल्स निकाल दिए। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर करते हैं 4। क्वेश्चन 4 आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बुक से क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले। ये जो फिगर है इतना इतना आपको बुक में दिया हुआ है। क्वेश्चन पढ़ते हैं। In figure P Q parallel to S T, ये जो पी क्यू है ये एस टी के पैरेलल है। P Q R is equal to 110 और पी क्यू आर इतना जो एंगल है ये आपका 110 डिग्री है। And R S T, R S T ये जो इतना पोर्शन है ये आपका 113 डिग्री है। तो फाइंड क्यू आर एस, आपको क्यू आर एस फाइंड करना है। क्यू आर एस बन रहा है आपका यहाँ पे, अगर मैं इसका ये मार्क कर देता हूँ, यानी ये एंगल आपको फाइंड करना है। अब देखिए इसके अंदर ना आपको थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शन करने से क्या होगा कि आपका एक ट्रायंगल फॉर्म हो जाएगा, और ट्रायंगल फॉर्म होने से आपका सवाल एंगल सम प्रॉपर्टी से फिर ये सॉल्व हो जाएगा। तो कंस्ट्रक्शन ये है कि अपने इस पी क्यू को बढ़ा दीजिए ऐसे, इस पी क्यू को इस तरह बढ़ा दीजिए, और ये आपका एस टी के पैरेलल होना चाहिए। इसका कुछ नाम रख लेते हैं, ये यहाँ पे आपका टकराएगा एम, और इसका नाम मैं यहाँ पे कुछ रख लेता हूँ के। ये कंस्ट्रक्शन आपको करनी है। तो इस कंस्ट्रक्शन को आप लैंग्वेज में लिखें, extend P Q towards K, K की तरफ, as P K is parallel to S T. आप पी क्यू को ऐसे पी के की तरफ बढ़ा दीजिए और इस तरह से कि एस टी जो है ना आपका इसके पैरेलल होना चाहिए। यहाँ पे इसका नाम एम रख दिया, ये के हो गया। चलिए ये तो इतना होगा कंस्ट्रक्शन। अब सवाल की शुरुआत करते हैं। देखिए सवाल में क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, सिंपल सा ये है। अब आपको क्यू एम आर ये ट्रायंगल दिख रहा होगा इसके अंदर, यहाँ पे एंगल क्यू बाहर वाला 110 है, angle sum, uh, sorry linear pair लगा के ये और ये एंगल लीनियर पेयर लग जाएगा तो अंदर का जो ट्रायंगल का एंगल है वो आपका 70 डिग्री आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों मिलके जो है ना 180 होते हैं। अच्छा इसी तरह से यहाँ पे ये लाइन और ये लाइन आपका एस टी और एम के पैरेलल है ना, तो पैरेलल लाइन के जो अंदर के एंगल्स होते हैं को इंटीरियर एंगल्स, वो 180 होते हैं। तो एस और एम मिलके 180 होंगे तो यहाँ से एम आ जाएगा, एम आ जाएगा तो इस तरफ वाला एम आ जाएगा। तो ट्राइंगल में आपके ये दो एंगल्स आ जाएंगे, उसके बाद एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के आपका आर आ जाएगा। तो पहले यहां से शुरू करते हैं इसको। P Q R, angle P Q R plus angle M Q R, ये दो एंगल मिलके आपके 180 डिग्री के हो जाएंगे। रीजन होगा लीनियर पेयर, क्योंकि लाइन पे बन रहे हैं दोनों एंगल्स लीनियर पेयर। तो पी क्यू आर की वैल्यू 110 पता है, एंगल एम क्यू आर अननोन है, is equal to 180 degree. तो यहाँ से आपका एम क्यू आर आ जाएगा 180 डिग्री, ये 110 इधर चला जाएगा 110। तो angle M Q R is equal to 70 degree आ गया। तो ट्राइंगल के अंदर आपका ये जो एंगल है ये आपका 70 डिग्री पता चल गया यहाँ पे। अब हमको ये जो एम है ये मालूम करना है अंदर का, लेकिन उससे पहले बाहर का पता चलेगा। अब लिखेंगे हम since S T parallel to M K, क्योंकि ये दोनों लाइंस पैरेलल है ना, तो ये वाला एंगल यानी कि T S M, angle T S M plus angle S M K, angle S M K, ये दोनों मिलके आपके 180 डिग्री के होंगे। रीजन क्योंकि लाइंस पैरेलल हैं और ये को इंटीरियर एंगल्स हैं, को इंटीरियर एंगल्स। यहां से टी एस एम की वैल्यू आपको पता है 113, ये सॉरी 113 नहीं है, ये 130 है, ये मैंने गलत लिख दिया, ये 130 है, 130 है ये। तो इसकी वैल्यू है 130 डिग्री और एस एम के ये हमें मालूम नहीं है, तो angle S M K as it is लिख देंगे is equal to 180 degree. तो यहाँ से एस एम के आ जाएगा, एंगल एस एम के आ जाएगा 180 माइनस 130, तो एंगल एस एम के आ गया 50 डिग्री।
यानी ये जो पार्ट है ये आपका 50 डिग्री आ गया, ये चीज़। अब अगर ये 50 आ गया तो इसके सामने ये जो है ये भी 50 आ जाएगा। क्यों? एक्स बन रहा है ना क्रॉस, जब क्रॉस बनता है तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बराबर हो जाते हैं। अगर यहाँ पे 50 आ गया तो ये भी 50 आ जाएगा, ट्रायंगल के अंदर ये 50 आ जाएगा। तो देयरफॉर अब हम अपना अंदर वाला एंगल लिखेंगे ट्रायंगल का, Q M R. Therefore triangle sorry angle Q M R is equal to हो जाएगा एंगल एस एम के। तो क्यू एम आर बराबर हो गया एस एम के, एस एम के की वैल्यू है 50 डिग्री। और रीज़न लिखेंगे यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट Angles, ये वर्टिकली अपोजिट Angles हैं। अच्छा, यहाँ पे 50 पता चल गया। अब अपने ट्रायंगल पे ध्यान दें आप, इसमें आपका ट्रायंगल जो बन रहा है इस ट्रायंगल पे आप ध्यान दें। ट्रायंगल में आपको अपना एंगल क्यू पता चल गया, एम पता चल गया, आर पता चलाना है। तो अब इस तरह लिखेंगे सवाल को, in triangle Q M R, Q M R triangle बनाया ना आपका, angle Q plus angle M plus angle R, तीनों एंगल्स मिलके आपके 180 डिग्री के हो जाएंगे। ये क्यों हो जाएंगे? Angle sum property of triangle, angle sum property of triangle, यानी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का जो सम होता है ना वो 180 डिग्री होता है। अब Q की वैल्यू हमको पता है 70 डिग्री, 70 लिख लिया। M हमने निकाल लिया अपने ट्रायंगल का 50 डिग्री, R हमको निकालना है is equal to 180 degree. 70 और 50 120 हो गया, plus angle R is equal to 180 degree. तो यहाँ से एंगल आर की वैल्यू आ गई 180 डिग्री और ये 120 इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो एंगल आर आ गया 60 डिग्री। अब एंगल आर क्या है? एंगल आर है आपका क्यू आर एस, तो angle Q R S is equal to 60 degree. यही आपका आंसर है, यही आपको निकालना था। तो I hope आपके क्वेश्चंस दोनों अच्छे से समझ में आए होंगे। Question number 5, in figure if A B parallel to C D, ये फिगर दी हुई है आपको बुक में, इसमें ए बी सी डी के पैरेलल है। Angle A P Q is equal to 50 degree, A P Q इतना वाला जो एंगल है ये 50 डिग्री है, and angle P R D is 127 और पी आर डी इतना एंगल ये 127 है। फाइंड एक्स एंड वाई, तो आपको एक्स की और वाई की वैल्यू निकालनी है, ये जो एंगल्स बने हुए हैं एक्स और वाई। तो देखिए गिवन लिख लेंगे पहले, तो पैरेलल लाइंस दी हुई है आपको, एंगल ये 50 दिया है, ये एंगल आपको 127 दिया है। तो एक्स की वैल्यू इसमें पहले निकालते हैं। देखिए पैरेलल लाइंस जब दी हुई होती हैं तो इसमें पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी आपकी लग रही है।
ये वाली लाइन और ये लाइन आपकी पैरेलल है, और ये जो पी क्यू है ये एक ट्रांसवर्सल है ये। तो जब लाइन ट्रांसवर्सल होती है, पैरेलल लाइन को काटती है, तो ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles जो होते हैं वो आपके बराबर होते हैं। इस केस में देखिए ये एंगल जो 50 है और ये जो एंगल एक्स है, ये आपस में ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं। ये आपका Z जैसा बन जाता है, तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles होते हैं और ये बराबर होते हैं। तो x तो यहाँ से पता चल गया कि 50 डिग्री है, लेकिन इसको पहले एंगलों के नाम आपको लिखना पड़ेगा। तो सॉल्यूशन में लिखेंगे A P Q is equal to angle P Q R, ये आपस में बराबर है, क्यों? क्योंकि ये ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं और लाइंस पैरेलल हैं, तभी बराबर होते हैं आपके। अगर लाइंस पैरेलल नहीं होंगी तब भी ऑल्टरनेट इंटीरियर बोले जाएँगे आपके, लेकिन तब ये आपके बराबर नहीं होते हैं। ठीक, अब इसकी वैल्यू लिखते हैं। देखिए ए पी क्यू की वैल्यू दी हुई है 50 डिग्री और पी क्यू आर आपका एक्स, तो एक्स ही तो निकालना है, तो एक्स तो हमारे पास आ गया, therefore x is equal to 50 degree, तो एक्स की वैल्यू तो आ गई। और वाई निकालना है, और वाई के लिए अब line parallel A B C D आपकी पैरेलल लाइन है, इस बार मान लेते हैं कि ये जो पी आर है ये आपका ट्रांसवर्सल है, इसको लेते हैं। तो जब ये ट्रांसवर्सल है तो आपका यहाँ से यहाँ तक का एंगल और यहाँ से यहाँ तक का ये पूरा एंगल ये आपस में बराबर होगा, तो ये ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हो गए। तो इस बार लेंगे A P R, now angle A P R is equal to angle P R D, और ये है alternate interior angles, alternate interior angles. अब A P, A P R मिलके बनाया आपके 50 और वाई से, तो यहाँ पे इसको हम 50 प्लस वाई लिख लेंगे, और पी आर डी की वैल्यू आपको क्वेश्चन में ही दी हुई है 127, ये 127 डिग्री के बराबर है। तो यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी 127 डिग्री में से ये 50 इधर जाके आपका माइनस हो जाएगा, और माइनस होके वैल्यू आती है इसकी 77, इन्हें माइनस करेंगे 77 आ गया, ये आपके वाई की वैल्यू हो गई। बस ये दोनों आपके आंसर आ गए, इतना ही क्वेश्चन था ये। चलिए इसके बाद क्वेश्चन करते हैं सिक्स्थ।
क्वेश्चन सिक्स बुक से रीड करते हैं। क्वेश्चन सिक्स आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन फिगर 6.33, ये 6.33 फिगर जो आपको दी हुई है, इसके अंदर P Q and R S are two mirrors placed parallel to each other. ये पी क्यू और ये आर एस, ये दो आईने हैं और ये आमने सामने पैरेलल रखे हुए हैं। An incident ray A B strikes the mirror P Q at B. एक रे है ए बी रे, ये पी क्यू मिरर को यहाँ पे टकराती है बी पॉइंट पे। देख रहे हैं आप, ये जो ए बी है ये ऐसे आई और पी क्यू मिरर के ऊपर बी पॉइंट के ऊपर टकराई। The reflected ray moves along the path B C. और फिर रिफ्लेक्टेड, जब कोई आईने के ऊपर कोई चीज़ पड़ती है, कोई रोशनी पड़ती है, तो वो वापस भी तो जाती है, उसे रिफ्लेक्शन बोलते हैं। तो यहाँ आने के बाद बी से फिर ये बी सी की तरफ चली गई and strikes the mirror R S at C. और जो आर एस मिरर है इसको इसने सी पॉइंट पे स्ट्राइक किया and again reflects back along C D. और फिर यहाँ टकराने के बाद फिर से सी डी की तरफ चली गई, यहाँ टकराई फिर इस तरफ चली गई। तो prove that A B parallel to C D. तो आपको प्रूव करना है कि ये जो ए बी है और ये सी डी है, ये जो दो रेज हैं ये आपकी पैरेलल है, ये आपको प्रूव करना है। तो क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि यहाँ से एक रे आई, यहाँ टकराई, यहाँ से आके इस, इस आईने पे टकराई और फिर यहाँ से ऐसे चली गई। तो इन दो लाइनों को आपको पैरेलल प्रूव करना है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे थोड़ा ध्यान से देखना। देखिए इसकी फिगरें मैंने बनाई हुई है। अब क्वेश्चन को करने के लिए इसमें आपको थोड़ा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। कंस्ट्रक्शन मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। कंस्ट्रक्शन क्या है कि ये जो ए बी और सी एंगल बना हुआ है आपका, यानी कि बी पॉइंट, बी पॉइंट पे आपको एक परपेंडिकुलर बनाना है। मान लिया बी ई बना दिया। और इसी तरह से सी पॉइंट के ऊपर आपको एक परपेंडिकुलर बनाना है, मैंने यहाँ पे सी एफ बना दिया। ये इसके अंदर कंस्ट्रक्शन है। उसके बाद इसमें कुछ एंगल्स का यूज होगा, उन एंगलों का नाम रख लेंगे। मैंने यहाँ पे वन रख लिया, ये, ये टू रख लिया, ये थ्री रखा और ये फोर रखा। तो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन किया, तो इसको कंस्ट्रक्शन को आप लैंग्वेज में लिख के दिखाएंगे। कंस्ट्रक्शन में आप लिखेंगे at point B Draw B E perpendicular to P Q, draw B E perpendicular to B Q, यही तो किया है। एंड फिर at point C, at point C, C point के ऊपर draw C F perpendicular to R S. ये तो है इसमें कंस्ट्रक्शन। अच्छा, इन एंगल्स को मैंने तो लेट कर ही लिया है, फिगर के अंदर आप ऐसे पुट करेंगे और फिर अपना डायरेक्ट आप आंसर शुरू कर देंगे। देखिए एंगल 1 और एंगल 2, इसमें ये दोनों आपके बराबर हो जाएंगे। आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा कि जब किसी आईने के ऊपर कोई रे पड़ती है और फिर वो वहां से टकरा के इस तरह से जाती है, तो ये जो यहाँ पे जो परपेंडिकुलर बनेगा ये इस पूरे एंगल को दो हिस्सों में बांट देगा। जैसे ये आईना है, यहाँ पे कोई रे पड़ी और यहाँ से टकरा के ऐसे चली गई, तो अब इस पॉइंट के ऊपर अगर हम बिल्कुल परपेंडिकुलर डालते हैं ना, तो ये इस पूरे एंगल को, जो कि इन दो रे से मिलके बना है, एक आने वाली रे और एक जाने वाली रे, और यहाँ पे अगर परपेंडिकुलर पड़ जाता है तो ये इस पूरे एंगल को इक्वल कर देता है, मतलब बाइसेक्ट कर देता है दो टुकड़ों में। इसे हम इस तरह से लिखते हैं, पहले तो लिखेंगे angle 1 is equal to angle 2 यहाँ पे, और यहाँ पे लिखेंगे angle 3 is equal to angle 4, और दोनों का रीजन लिखेंगे हम angle of incident is equal to angle of reflection. कि जिस एंगल से कोई चीज आईने पे पड़ती है उतने ही एंगल से वो चीज रिफ्लेक्ट होके दूसरी तरफ चली जाती है, ये इस बात का मतलब है। ठीक है, 1 और 2 आपस में बराबर, 3 और 4 आपस में बराबर, ये हमने लिख लिया। इन्हें मैं नंबर 1 और 2 लिख लेता हूँ, यहाँ पे जगह नहीं रही, ये आपका 1 है, ये आपका 2 है। अब एक चीज़ और देखिए आप फिगर में, हमने बी ई परपेंडिकुलर खींचा था पी क्यू के और सी एफ को परपेंडिकुलर किया था आर एस के, तो ये इस लाइन पे परपेंडिकुलर, ये इस लाइन पे परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर लाइंस जो होती हैं, जब आमने सामने इस तरह से परपेंडिकुलर होती हैं तो वो लाइंस पैरेलल हो जाती हैं, यानी कि बी ई और एफ सी ये आपकी पैरेलल लाइंस हो गई। जब ये पैरेलल लाइंस हो गई तो फिर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आपके बराबर हो जाते हैं। मैंने भी बताया ना पैरेलल लाइंस में आपका जेड जैसा बन जाता है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये बराबर होते हैं, इन्हें बोलते हैं ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो यहाँ ऐसे लिखेंगे, because BE parallel to FC, therefore angle 2 is equal to angle 3, और रीजन लिखेंगे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। इसे नंबर 3 रखते हैं। अब देखिए 1 2 और 3 से आप क्या देखेंगे, 1 2 के बराबर है, 3 4 के बराबर है, और 2 और 3 आपस में बराबर है। तो यहाँ से ये जो 2 और 3 है ये तो आपस में बराबर हो गए, तो हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया कि 1 और 4 भी आपस में बराबर होंगे, क्योंकि 2 और 3 आपस में ये दो इक्वेशन है, इसमें 2 1 के बराबर, 3 4 के बराबर, और 2 और 3 आपस में बराबर, तो बाकी की जो दो चीजें हैं ये भी तो आपस में बराबर होंगी। तो यहाँ से हमें रिजल्ट मिल गया, लिखेंगे फ्रॉम 1 2 एंड 3 हमें मिल गया कि angle 1 is equal to angle 4 है, एंगल 1 एंगल 4 के बराबर। अब यहाँ तक तो बिल्कुल सीधा क्वेश्चन है। इसके बाद जो करना है वो आपको अपनी तरफ से करना है। रिजल्ट लाने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों एंगल्स को ट्वाइस कर देंगे, यानी इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, ट्वाइस कर लिया तो इसे बारी बारी से अलग से लिख लेंगे, एंगल 1 प्लस एंगल 1, इसी तरह इसे लिख लेंगे एंगल 4 प्लस एंगल 4। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे 1 तो 1 है, लेकिन यहाँ 1 की जगह पे ना हम 2 लिख लेंगे। ऐसा क्यों करेंगे कि देखिए हमारा एंगल 1 एंगल 2 के बराबर है ना, लिख सकते हैं हम ऐसा। यहाँ पे क्या करेंगे, एंगल 4 को तो एंगल 4 रख लेंगे, लेकिन एक एंगल 4 को, एक एंगल 4 को हम एंगल 3 लिख लेंगे, क्योंकि 4 और 3 बराबर है। यहाँ पे मैंने इसको 3 लिख लिया और रीजन में मैं यहाँ दे दूँगा कि फ्रॉम 1 एंड 2, 1 एंड 2 से रीजन, क्योंकि ऊपर ये क्यों है बराबर, क्यों लिखा है, ये 1 और 2 में हम दिखा चुके हैं ऊपर। ये क्यों किया हमने, क्योंकि 1 और 2 मिलके मेरा ये एंगल पूरा बन गया डी सी बी, पूरा एंगल बन गया, और 3 और 4 से मिलके मेरा बन गया ए बी सी, तो एक कंप्लीट एंगल बन गया। और ये जो दोनों एंगल बन रहे हैं ये बन रहे हैं आपके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। कौन सी दो साइडों में, कौन सी दो लाइनों के बीच, ए बी और सी डी के बीच। तो जब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर हो जाते हैं तो आपकी वो लाइनें पैरेलल हो जाती हैं। तो बस इतनी सी थी इसके बाद।
तो यहाँ पे वन और टू को लिख देंगे D C B, angle D C B, और यहाँ पे फोर और थ्री को लिख देंगे ए बी सी। ये दोनों आपस में बराबर हो गए। अब लिखेंगे but they are alternate interior angles, लेकिन ये ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं। अब जब ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles हैं और ये आपस में बराबर है, तो जिन दो लाइनों के बीच में ये बन रहे हैं वो आपस में पैरेलल होंगी। तो therefore A B parallel to C D, यही हमको प्रूफ करना था। तो ये हो गया हेंस प्रूव्ड। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जाता है। तो I hope आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ से लाइक करना, फ्रेंड्स में क्लासमेट्स में शेयर करना, और 9th class का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.